अम्मा, अम्मा क्या बात हुई?
यहाँ आओ बिटिया, आओ। कुछ चाहिए था तुमको? कुछ खाओगी?
ये बताओ, अभी आप सब बात क्या कर रहे थे? हाँ, और अम्मा तुम रो काहे रही हो?
अरे बिटिया तुम नहीं समझोगी, माँ का दिल है ना, तो तुम्हारा गोइना हो रहा है और फिर और फिर अब विदाई भी हो जाएगी।
बाबा इतना इतना परेशान काहे दिख रही है माँ? हम आएंगे ना तो उसे मिलने, ऐसे अपने माँ बाबा को भूल थोड़े जाएंगे। और फिर ये है ना, हमेशा खुश रखेंगे। क्या अम्मा तुम हमारे खातिर इतना काहे दुखी हो रही हो? अगर ऐसा है तो हम अपने माँ बाबा को छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे, कह देते हैं।
पूरा एपिसोड देखिए ज़ी फाइव पर।
माधव जी हमका माफ कर दीजिए, वो हड़बड़ाहट में न जाने काका कह गए हम, पर वचन देते हैं दोबारा ऐसा कभी नहीं होगा, तुम्हार कसम। वो काहे ना ऐसे में।
बिटिया बस वो वो सब रहने दो, उसका टेंशन मत लो तुम।
माधव जी आप खड़े क्यों हैं? आइए बैठिए ना। पता है क्या क्या बनाए थे आपके लिए सुबह से, बस हम अभी लाते हैं। हाँ
का नथुलाल, तुम भी हद करा तो दामाद के हत्यारे को थाना में नहीं घर में ले आए हो और विधि बिटिया को कह रहे हो कि ये तुम्हार पति है। दिमाग ठिकाने पर है कि नहीं?
अरे हम भी तो यही कह रहे हैं, एक के बाद एक अनर्थ कर रहे हैं तोरे भैया। तो आ गए हो का? सीधा सीधा विधि बिटिया को जाके सच्चाई काहे नहीं बताते?
अरे बंद करो अपना किटकिट सबके सब। अरे ये कहा नहीं समझत हो कि हम अपनी बिटिया की आंख में आंसू नहीं देख सकते हैं। सच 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 का रट लगाए हुए, कल को उसे कुछ होई गवा तो कौन जिम्मेवारी लेगा? बोलो कौन जिम्मेवारी लेगा? जैसा चल रहा है वैसा चलने दो।
पर आप सब
चुप, बिल्कुल चुप।
और सुनो बाबू, ये नाटक करना जरूरी है, नहीं तो हम अपने दामाद के साथ साथ अपनी बिटिया से भी हाथ धो बैठेंगे। एक बार हमारी बिटिया की हालत संभल जाए तब सच का सामना कराए देंगे, लेकिन अभी अभी तुमको ये ढोंग करना ही होगा। करोगे ना? अरे तनिक रुकोगे ना यहाँ पे बाबू, रुकोगे ना?
बात दरअसल ये है कि मैंने मुझे आपसे मुझे दरअसल भूख नहीं लगी है। मैं थका हुआ हूँ और मैं मैं अभी नहीं खाना चाहता हूँ, मैं बाद में खा लूंगा।
बस इतनी सी बात तो क्या हुआ, अभी नहीं खाएंगे तो ठीक है, जब आपको भूख लगेगी ना तब हमका बता दीजिएगा। हाँ, अब आप तनिक आराम कर लीजिए, ठीक है?
आओ बेटा, हम तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखाई देते हैं। देखो, हम दामाद जी को उनका कमरा दिखाए जा रहे हैं, समझे? बिटिया, तुम ये खाने की थाली अंदर ले जाओ और दामाद जी के लिए रजाई गद्दा ले आओ।
जी।
अब ज्यादा सोचने का टाइम नहीं है, चलो चुपचाप, बिटिया को भनक नहीं लगनी चाहिए, समझो? हम दामाद जी को अंदर ले जा रहे हैं। अरे विधि को पता पड़ गई तो उनका हार्ट फेल हो ही जाएगा।
पर विधि इस परदेसी के साथ कुछ कुछ हुई गवा तो।
अरे कुछ नहीं होगा, हम कह रहे हैं ना। चलो तुम्हारा कमरा दिखाई दे।
विधि, तुम तुम थक गई हो और तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं है। तुम एक काम करो, आज तुम आराम करो और सो जाओ।
नहीं नहीं माधव जी, कैसी बात कर रहे हैं आप?
आज की इस रात का तो हम दस साल से प्रतीक्षा किए हैं।
आज आज जैसी रातें तो कहीं आएंगी, और वैसे भी अब तो जिंदगी भर का टाइम है एक दूसरे को जानने समझने के लिए। ठीक है,
ठीक है, अगर आप इतना जोर दे रहे हैं तो सो जाते हैं हम।
जाओ आराम से लेट जाओ।
और आप आप नहीं सोएंगे का?
मैं आप हाँ मैं सोऊंगा ना, तुम सो जाओ, मैं भी सो जाऊंगा।
फिर आप कपड़े बदल लीजिए, आप लाए हैं ना कपड़े?
अब नहीं, अब मेरा मतलब है हाँ, अब वो एक्चुअली मुझे क्या है ना कि वो
बस बस हम समझ गए। यही कहेंगे ना कि आप ये सोच कर आए थे कि हमें आज ही ले जाएंगे और इसलिए कपड़े भी नहीं लाए, है ना?
अब हाँ हाँ ऐसे ही ऐसे ही कुछ सोचा था। तुम आराम करो, मैं फ्रेश होके आता हूँ, बाथरूम होके आता हूँ।
जी। आप सब अब तक सोए काहे नहीं?
कुछ नहीं बिटिया, कुछ नहीं। वो बिटिया वो पानी पीने आए थे। तुम तुम चिंता नहीं करो, तुम जाके सो जाओ, हैं? जा जाके सो जाओ। और दामाद जी आप ही जाइए ना।
विधि, काफी रात हो गई है, मुझे नींद नहीं आ रही है, तुम तुम सो जाओ।
नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है कि आप जागे रहें और हम खर्राटे भरें?
नहीं नहीं मैं मैं भी सो जाऊंगा। हाँ तुम तुम पहले सो जाओ प्लीज।
जी।
पूरा एपिसोड देखिए ज़ी फाइव पर।